जिया दोस्तों इस टुवर्ट ब्रॉड के ओवर में छै गिंदों में 35 रण जटने के बाद अब श्टूवर्ट ब्रॉड का बड़ा बयां जस्प्रीद बुमरा के ओपर निकल कर आए जहां इस टूवर्ट ब्रॉड इस दौरान जस्प्रीद बुमरा पर काफी ज़़ादा भड़कते हुए दिखाई दिये और उन्होंने कुछ ऐसा कहा कि सुनने के बाद आपके भी जरूर हो शुड़ने वाले हैं दोस्तों यहां क्या बोले श्टुवर्ट ब्रॉड वो सब तो आपको यहां पर हम बताएंगे लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि जस्परीत बुमरा और श्टुवर्ट ब्रॉड में से कौन एक अच्छा गेंदबाज अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट में दरसल हुआ यह था कि जब रविंद्र जड़ेजा और मुहमद शमी पारी की शुरुआत करने के लिए आये थे तो यहां पर रविंद्र जड़ेजा 104 तो वहीं मुहमद शमी 16 रन बनाकर आउट हो गए थे हाला कि बल्ले बाजों के आउट होने के बाद पूरा दारोमतार 10 विकेट के लिए जस्परीद बुम्रा और मुहमद शिराच के ओपर था और दोस्तो इस दोरान जस्परीद बुम्रा ने ताबर तोड़ बल्ले बाजी करकर दिखाई दरसल दोस्तों जस्परीद बुम्रा ने श्टूर्ट ब्रॉड के 84 वे ओवर में 35 रन चड़ डाले और इसी के साथ उनकी बल्ले बाजी देखने के बाद पूरा क्रिकेट जगत दंग रहे गया तो वहीं दोस्तों अगर हम बात करें जस्परीद बुम्रा की तो दोस्तों जब पारी का 84 वा ओवर श्टूर्ट ब्रॉड फैकने के लिए आये ते तो उस ओवर में जस्परीद पर चली गई और इस दोरान पांच रन इंग्लेंड की टीम के खिलाफ भारत को मिले हाला कि दोस्तों फिर जस्परीद बुम्रा ने चौके और चखके जड़कर इस मुकाबले में 30 रन एकी ओवर में जड़ डाले हाला कि अगर हम बात करें इस्टूर्ट ब्रॉड की तो द गेंदवाजी करता है और वो इंटरनेशनल किर्केट का बास्षाए गेंदवाजी में लेकिन मुझे नहीं पताता कि बुम्रा बल्लेबाजी भी इतनी अच्छी करता है मुझे लगता है कि बुम्रा ने अपनी बल्लेबाजी में काफी जादा सुधार किया है और आगे आन तेस्ट क्रिकेट में रन पढ़वाने का अपने नाम करवा लिया हाला कि मुझे पस्ताव आई कि मैंने जो भी किया वो आज गलत था लेकिन बुम्रा की बल्लेबाजी से भी आब मैं वाकिफ हो चुका हूँ और आगे से मैं कभी भी वो गलतिया नहीं दोहराने वाला हूँ जो कि आज मैंने दोहराई हाला कि बुम्रा के शॉट देखने के बाद मुझे भी काफी ज़्यादा हसी आ रही थी कि आखिरकार एक गेंदवाज मेरी गेंदों पर इतने बड़े बड़े शॉट कैसे लगा सकता है तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर जस्प्रीद बुम्रा क उपर काफी बड़ा बयान इस्टूर्ट ब्रॉड ने दिया बाकि अब आप सभी की क्या राय है इस बयान के बारे में आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करकर चरूर उपताईएगा